कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसका नंबर है 227। वह वीडियो मैंने वेस्ट डिकम्पोजर के ऊपर बनाई थी और आप लोगों को ये बताया था कि वेस्ट डिकम्पोजर के क्या फ़ायदे हैं। और उस समय मैंने आपसे एक प्रॉमिस भी किया था कि इस पर एक विस्तृत लेख मैं अगली वीडियो के साथ वेबसाइट पर दूंगा। जी हाँ, मैंने अपना प्रॉमिस पूरा किया। आप यह लेख हमारी वेबसाइट पर जैविक खेती के अंदर देख सकते हैं, उसे डाउनलोड कर सकते हैं, उसे अपने पास रख सकते हैं और उसे पढ़िए। किसान साथियों, आज मैं बात कर रहा हूं गोबर के खाद की। ये गोबर का खाद इतना महत्वपूर्ण क्यों है और क्या इसके बिना बागवानी और खेती संभव है? मैं यहाँ पर रासायनिक खेती और जैविक खेती की बात नहीं कर रहा हूँ। किसी भी प्रकार की खेती और किसी भी प्रकार की बागवानी हो, सवाल यह है कि क्या इसके बिना संभव है? हम जब बाजार में आजकल देखते हैं तो हमें विभिन्न प्रकार के उत्पाद मिलते हैं। कुछ लोगों का कहना है कि हमारी ज़मीन में आवश्यक पोषक तत्व पहले से ही मौजूद होते हैं, जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और माइक्रोन्यूट्रिएंट। हमें इन्हें केवल जीवाणुओं के द्वारा पौधों को उपलब्ध कराना है और इसी को ध्यान में रखकर कुछ उत्पाद बाजार में आए जिन्हें हम नाइट्रोजन फिक्सिंग, फास्फोरस सोलेबलाइजिंग और पोटास सोलेबलाइजिंग बैक्टीरिया कहते हैं। इन बैक्टीरियाओं का काम है कि जितना भी ये अघुलनशील तत्व जमीन में है उनको घुलनशील अवस्था में बनाकर पौधों के उपलब्ध कराना है। इसमें कोई दो राय नहीं है। यही बात कुछ लोग जीवामृत के बारे में भी कहते हैं। किसान साथियों, आपको याद होगा कि मैंने खाद प्रबंधन पर दो वीडियो बनाई थी। पहली वीडियो थी 202 और एक दूसरी वीडियो थी 197 नंबर की। आप इनको एक बार फिर देखिए। आज जो मैं चर्चा करने जा रहा हूं ये बहुत महत्वपूर्ण चर्चा है। और जब मैंने इस पर एक लेख और लिखा और मैंने अपने जो मेरा व्हाट्सएप पेड ग्रुप है उसमें दिखाया, तो एक किसान ने दो शब्द लिखे उस पर और वो मुझे इतने भा गए कि मैंने इस वीडियो का टाइटल उसी पर रख दिया। जी हाँ, बहरूपिया गोबर।
किसान साथियों, हमारे घरों में जितने भी किसान हैं अधिकतर के पास जानवर होते हैं और उनसे हमें गोबर मिलता है। गोबर इतना महत्वपूर्ण है कि ये घर के विभिन्न कामों में आता है। आप ये भी देखिए कि ये हमारे घर में सफाई के काम में भी आता है। हर अवस्था में इसका प्रयोग होता है और ये बहुत महत्वपूर्ण है। कच्चा गोबर लीजिए, घोल लीजिए, कच्चे फर्श पर करिए, ठंडक मिलेगी, सफाई होगी। गोबर से उपले बनाइए, उपलों से जो लोग हैं कुछ अंगीठी भी जलाते हैं और कुछ अपने चूल्हे में भी इस्तेमाल करते हैं। गोबर से आप खाद भी बना सकते हैं, अपनी जो खत्ता है उस पर डाल देते हैं, धीरे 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 समय लेकर वो खाद बनती है। उस खाद को हम खेत में प्रयोग करते हैं। मैंने तो कच्चा गोबर भी अपने खेत में लगाया, यानी कि दो दिन पुराना गोबर भी घोलकर मैंने अपने खेत में दिया है। लेकिन ये काम हर किसान नहीं कर सकता। किसान साथियों, आज हम चर्चा करेंगे इसी बहरूपिये गोबर के ऊपर कि ये क्यों इतना महत्वपूर्ण है और हम अगर अपने खेतों में जीवामृत भी देते हैं या पीएसबी भी देते हैं या रासायनिक खाद भी देते हैं, तब भी क्या इसके बिना खेती असंभव है? ये है आज की चर्चा का विषय। किसान साथियों, आप देख रहे हैं Amazing Kisan का यूट्यूब चैनल और मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। आइए अब इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। किसान साथियों, ये गोबर इतना महत्वपूर्ण क्यों है? जो हम गोबर की खाद बनाते हैं ये इतना महत्वपूर्ण क्यों है? जो मैंने ये गोबर की खाद बनाने पर एक लेख लिखा है जो वेबसाइट पर उपलब्ध है और डिस्क्रिप्शन में इन दोनों लेखों के लिंक भी दिए गए हैं। अगर आप उसे क्लिक करेंगे, उस लिंक को कॉपी पेस्ट करेंगे या क्लिक करेंगे तो आप उसी स्थान पर पहुंच जाएंगे वेबसाइट पर। आप इसे पढ़िए ज़रूर, इसे डाउनलोड कर रख लीजिए, कई बार पढ़िए और हर बात जो मैंने लिखी है उस पर चर्चा करिए, क्योंकि इन लेखों को लिखने में मुझे कई आदमियों ने सहयोग किया है। उसमें मुख्य हैं एक हमारे राजेश कुमार कुदेसिया जी, जो केमिकल इंजीनियर हैं और शौक के कारण हमारे ग्रुप से जुड़े गए हैं और हर बात को बहुत गहन चर्चा करते हैं। दूसरे हैं तुषार भाई पटेल, जो मेघधनुष बायो फर्टिलाइजर के संस्थापक हैं और वो ये बैक्टीरिया भी बनाते हैं और कुछ उत्पाद जो जैसे ट्राइकोडर्मा है ये भी बनाते हैं और ये हमारे ग्रुप में जुड़े हुए हैं। इनको हमने विशेष रूप से आमंत्रित किया था और समय-समय पर हमारे सदस्य इनसे सवाल करते हैं जो इनका जवाब देते हैं।
तीसरे हैं अमित भाटी जी। अमित भाटी जी एडवोकेट हैं और जींद के रहने वाले हैं और एक वीडियो में मैंने उनको भी दिखाया था। इन तीनों ने इस लेख को सही रूप से और साधारण शब्दों में किसानों के लिए प्रस्तुत करने में मेरा सहयोग किया है। अगर इनका सहयोग ना होता तो मेरे लिए यह कार्य लगभग असंभव था। मैं इन तीनों का और ग्रुप के अपने सभी सदस्यों का, जिन्होंने मेरे इसको टाइटल भी सुझाया है, मैं उन सब का धन्यवाद करता हूं और आभार है। किसान साथियों, ये जो गोबर है इससे हमें खाद मिलता है। हम खाद बनाते हैं। खाद हम विभिन्न प्रकार से बनाते हैं। कुछ लोग इसको इकट्ठा करते रहते हैं, साल के अंत में इसे खेत में डालते हैं। कुछ लोग जल्दी बनाने के लिए, जैसे मैं भी करता हूं, वेस्ट डिकम्पोजर में सरसों की खली आदि डालकर मिलाते हैं। कुछ इसमें जीवामृत मिलाकर घनामृत बना लेते हैं, उससे भी जल्दी खाद बनती है। कुछ इसमें कुछ बैक्टीरिया आते हैं जो बाजार में मिलते हैं और अगर वो डाल दो तो बहुत जल्दी ये एक कंपोस्ट के भुरभुरा खाद बन जाता है। कुछ लोग वर्मी कंपोस्ट बनाते हैं जो कि दो से तीन महीने में आपको तैयार हो जाता है। विभिन्न प्रकार हैं, लेकिन सब में जब हमने टेस्ट कराया और एक वीडियो में हमने देखा था, लगभग उसी मात्रा में इनमें तत्व मिलते हैं और उसी मात्रा में ये इतने गुणी होते हैं, कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। अगर आप वर्मी कंपोस्ट बना रहे हैं तो बनाइए, आप वेस्ट डिकम्पोजर से बना रहे हैं तो बनाइए, लेकिन आप इसे कहीं बाजार से बहुत महंगा मत खरीदिए। साथियों, जब हम गोबर की खाद प्रयोग करते हैं तो हमें इसमें, जैसा हमने अपने टेस्ट में दिखाया था, कुछ तत्व मिलते हैं। नाइट्रोजन मिलती है हमारे को, फास्फोरस मिलता है, पोटास मिलता है और कुछ सूक्ष्म तत्व भी मिलते हैं। इसके साथ मिलते हैं हमें जीवाणु, जो जीवाणु इन तत्वों को घुलनशील अवस्था में बनाकर पौधे को उपलब्ध कराते हैं। अब ये जीवाणु तो हमें बाहर से भी मिल सकते हैं, ये जीवाणु हमें जीवामृत से भी मिलते हैं और जीवामृत से भी हमें कुछ तत्व मिलते हैं। अगर आप देखो तो नाइट्रोजन भी मिलती है, फास्फोरस भी मिलती है, पोटास भी मिलती है, ये सब मिलते हैं। तब हमें इनकी आवश्यकता क्यों होती है, इस बात को मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करूंगा और यही मैंने लेख में समझाया है। किसान साथियों, जो ये जीवाणु हैं, इन्हें रहने के लिए और अपने जिंदा रहने के लिए दो चीज़ों की आवश्यकता होती है। पहली आवश्यकता इन्हें होती है कार्बन की, जिस कार्बन की अवस्था में ये जिंदा रह सकते हैं। और दूसरी, ये जब मल्टीप्लाई होते हैं, कहते हैं कि गुना करो, बढ़ाओ इनको, तो इन्हें आवश्यकता होती है शुगर की, जैसा कि हमें ग्लूकोज से ये इनका भोजन होता है और इसको खाकर ये मल्टीप्लाई करते हैं।
तो अगर हम बाहर से लाकर भी कोई जीवाणु अपने खेतों में डालते हैं, जमीन में डालते हैं, तो हो सकता है कि कई साल तक रासायनिक खाद प्रयोग करने के कारण काफ़ी मात्रा में खाद आपकी जमीन में अघुलनशील अवस्था में हो और ये जीवाणु उस खाद को घुलनशील अवस्था में कर कर आपको पौधे को अवेलेबल करा देते हैं। इसका अर्थ ये नहीं हुआ कि ये जीवाणु ही केवल इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है, मुख्य क्या है कि एक आपकी ज़मीन में वहाँ पर अघुलनशील अवस्था में वो तत्व होने चाहिए। दूसरा कि इन जीवाणुओं को जिंदा रहने के लिए और काम करने के लिए एक वातावरण चाहिए जो हमें कार्बन से मिलता है, और कार्बन का सबसे अच्छा स्रोत हमारा गोबरकीखाद है। इसलिए गोबरकीखाद बहुत महत्वपूर्ण है। किसान साथियों, जब भी कोई आपको ये सुझाव देता है कि आप ये सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया का प्रयोग करिए, मैं मना नहीं करता, बिल्कुल करिए, लेकिन उससे पहले मिट्टी टेस्ट कराकर ये जांच कर लीजिए क्या आपकी मिट्टी में अघुलनशील अवस्था में ये तीनों तत्व मौजूद हैं जिनके बैक्टीरिया आप डाल रहे हैं। नाइट्रोजन की तो मैं मान सकता हूं, इसीलिए इसको नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया कहते हैं, क्योंकि ये अधिकतर वातावरण और पानी से पौधों में फिक्स करता है। लेकिन फास्फोरस और पोटास ऐसे तत्व हैं जो अगर आपकी ज़मीन में अघुलनशील अवस्था में नहीं है तो आप कितना भी आप सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया डाल लीजिए इनका, उससे आपको कोई फायदा नहीं होने वाला है। ये है वैज्ञानिक तत्व। किसान साथियों, जब अभी पिछली बार मार्च के महीने में मैं टूर पर गया था तो राहौरी में कुछ वैज्ञानिक मेरे से बात कर रहे थे। उन्होंने मुझसे एक शब्द कहा था और ये कहा था कि त्यागी जी, आजकल इतने उत्पाद हैं, उत्पाद सही भी हैं, लेकिन अगर सही रूप में प्रयोग न करें तो उनका या तो कोई फायदा नहीं होगा या नुकसान भी हो सकता है। इसीलिए किसानों को जागरूक होना बहुत ज़रूरी है और जो किसान नई तकनीक नहीं सीखेंगे, या तो खेती में नुकसान उठाएंगे या खेती छोड़ देंगे और या खेती दूसरों को कॉन्ट्रैक्ट पर दे देंगे। इसी दिशा को और इसी उद्देश्य को ध्यान में रखकर मैं आप लोगों को शिक्षित करने का प्रयास करता हूं कि जो हम प्रयोग कर रहे हैं, मैंने वेस्ट डिकम्पोजर प्रयोग किया तो मैंने ये टेस्ट कराया कि इसमें क्या है। वेस्ट डिकम्पोजर में कोई भी तत्व नहीं है, उसमें बैक्टीरिया मिले हैं जो जमीन में अघुलनशील अवस्था में फास्फोरस, पोटास और नाइट्रोजन होती है उसको उपलब्ध कराता है, या जिंक होता है। और बैक्टीरिया काफ़ी मात्रा में मिले हैं, इसीलिए मैं उसे ज़मीन में अगर आप सिंचाई के माध्यम से दोगे तो आपको फायदा होना निश्चित है। अगर वहाँ पर अघुलनशील अवस्था में ये तीनों तत्व मिलेंगे तो ये बहुत काम करेगा, और जहां पर नहीं है तो इसका कोई फायदा न ज़्यादा नहीं होगा आपको। लेकिन अगर हम गोबर की खाद डालते हैं और इसके साथ कुछ मात्रा में हम बाहर से भी लेकर रासायनिक खाद भी डालते हैं, मात्रा कम करिए, तो वेस्ट डिकम्पोजर जब तक आप देते रहेंगे ये सभी को घुलनशील अवस्था में बनाकर आपके पौधों को उपलब्ध कराएगा। और तभी आपके सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया, चाहे वो आपके ए, किसी के भी कंपनी के हों, चाहे वेस्ट डिकम्पोजर के हों, ये आपको फायदा करे। किसान साथियों, ये जीवाणु उसी तरह महत्वपूर्ण है जिस प्रकार आपके घर में एक रसोईया। आपकी रसोई में सब चीज़ें होती हैं, लेकिन एक साधारण अवस्था में सब्जी सब्जी भी होगी, कच्ची सब्जी होगी, दालें भी होंगी, आटा भी होगा, सब्जी। ये आपका रसोईया ही है जो इन सबको मिलाकर खाना बनाता है और तब खाना आप खाते हैं। और यही बात जीवाणुओं के लिए भी सत्य है। किसान साथियों, आज जो लेख मैंने अपलोड किया है ये दूसरा लेख है और इसमें मैंने बताया है कि तीन प्रकार से किस प्रकार आप अच्छी खाद जल्दी से जल्दी बना सकते हैं। इन तीनों विधि में से कोई भी विधि अपनाइए और गोबर की खाद अवश्य तैयार करिए, बाहर से नहीं खरीदिए। इससे आपको बचत होगी, अच्छी सस्ती खाद मिलेगी। किसान साथियों, मेरे पास कुछ किसान ऐसे हैं, बहुत बड़े-बड़े किसान हैं, जो मुझे बुलाते हैं और मेरे कहे अनुसार अपने फार्म पर काम करते हैं। कुछ किसान ऐसे हैं जो अभी शुरू कर रहे हैं। सबसे मैं यही कहता हूं, सबसे पहला कार्य आप खाद प्रबंधन का करिए। जब मैं खाद प्रबंधन की बात करता हूं तो मैं गोबर की खाद की बात करता हूं। हमारे लिए जो सूक्ष्म तत्व हैं आठ, वो इतने महत्वपूर्ण नहीं है जितना कि हमारे लिए गोबर की खाद से कार्बन महत्वपूर्ण है। और गोबर की खाद में कुछ तत्व हमें अवश्य मिलते हैं, लेकिन कार्बन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसी कार्बनिक वातावरण में ये जीवाणु पनपते हैं और ये जीवाणु आपके पौधों को सब तत्वों को उपलब्ध कराते हैं। और कार्बन का सोर्स है गोबर। दूसरी बात, आपके खेत में जो भी घास फूस या जो भी चीजें निकलती है, इवन घर से सब्जी भी निकलती, सबको अपने गोबर के खाद में डालिए। पराली हो, पराली को काटिए, उसे खाद में मिलाइए, या पराली को खाद में डालिए, उस पर वेस्ट डिकम्पोजर छिड़क दीजिए और फिर उसकी उसे रोटावेटर से या किसी भी चीज़ से बहा दीजिए। आप देखेंगे कि आपके खेत में कार्बन की मात्रा एक दो साल में ही बढ़ जाएगी। वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग करेंगे तो आपके खेत में केंचुओं की संख्या बढ़ जाएगी। गोबर का खाद करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके खेत में बहुत कम रासायनिक खाद की आवश्यकता होगी। किसान साथियों, एक बात गांठ बांध लीजिए, अगर आप गोबर की खाद का प्रयोग साल में कम से कम एक बार नहीं करते तो आप कहीं ना कहीं अपने पौधों के साथ अन्याय कर रहे हैं। मैंने बहुत किसानों से मिलता हूं जो मेरा घूमने का शौक है, और मैंने ये भी देखा है कि जो किसान गोबर की खाद का प्रयोग नहीं करते उनके यहाँ बीमारियां अधिक आती हैं। इस प्रक्रिया में जब हम गोबर से हमने खाद बनाई, चाहे वेस्ट डिकम्पोजर से बनाई, चाहे किसी भी चीज़ से बनाई, जब वो खाद बनती है तो उसमें हमें क्या मिलता है? हमें नाइट्रोजन मिलती है, फास्फोरस मिलता है, पोटास मिलता है और कुछ सूक्ष्म तत्व भी मिलते हैं और जीवाणु भी मिलते हैं। अभी ये काम पूरा नहीं हुआ है, ये खाद का कार्य पूरा नहीं हुआ। जब हम इसे जमीन में डालते हैं, अपने पौधों के पास मिट्टी में मिला देते हैं, तब ये जीवाणु फिर सक्रिय होते हैं और इस खाद में जो भी तत्व उपलब्ध होते हैं उन सबको रात दिन कार्य करके पौधों को उपलब्ध कराते हैं। आपका पौधा स्वस्थ होता है, हरा भरा होता है और ये प्रक्रिया लगभग एक साल तक चलती रहती है। एक साल के बाद वहां पर कुछ खाद की मात्रा फिर मिलेगी आपको। ये क्या होता है, कभी सोचा है आपने? जी हाँ, जब उसमें से सब मिनरल्स, जितने भी सूक्ष्म तत्व और तत्व पौधों को उपलब्ध करा दिए जाते हैं, तो जो अवशेष बचता है उसे कहते हैं ह्यूमस। और किसान साथियों, ह्यूमस इतनी महत्वपूर्ण चीज है कि ये कहते हैं कि जब ह्यूमस जितनी मिलेगी आपके पौधों के पास में, जमीन में, उतनी ही उसकी धारण क्षमता होगी पानी को रोकने की। अगर एक किलो ह्यूमस आपकी जमीन में है तो वो वहां पर एक किलो ही पानी को बांध कर रख सकती है। किसान साथियों, ये था मेरा गोबर की खाद पर, यानी बहरूपिये गोबर पर एक छोटी सी प्रस्तुति। साधारण शब्दों में मैंने गोबर की खाद की महत्ता समझाने की कोशिश की है। आशा है आपको समझ आई होगी। और जो दोनों लेख, जो वेस्ट डिकम्पोजर, Compost, Humus और गोबर की खाद पर करे हैं, गोबर की खाद को अगर शुद्ध गोबर से बनाए तो हम मैन्योर भी कहते हैं। हिंदी में इसका अर्थ खाद ही होता है, लेकिन अंग्रेजी में इसे मैन्योर कहते हैं। और जो Compost होता है, जो Compost भी खाद होता है, Compost का अर्थ होता है कि एक खाद भी है, खाद क्रिया भी है और खाद नाउन भी है। जब हम एक प्रोडक्ट की बात करते हैं जो हमें किस अवस्था में मिलता है तो वह खाद होता है, लेकिन जिस क्रिया से यह खाद बनता है उसे भी हम कंपोस्ट कहते हैं। उसमें आपकी सब्जियां भी हो सकती हैं, घास फूस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकती है, लेकिन मैन्योर में केवल आपके एनिमल वेस्ट ही होंगे, यानी पेशाब होगा और गोबर भी होगा। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा इस पर अपने विचार मुझे अवश्य लिखें। हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक अवश्य करें। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।